Welcome to MCQ channel. Class 7 history का चैप्टर नंबर 1 है tracing changes through a thousand years. आज हम करेंगे इसके McQ क्वेश्चन, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आई होप चिल्ड्रन आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो दैट आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, When did Arab geographer Al Idrisi make the map of the world? जो अरब कंट्री का, अरब का जो जियोग्राफर था जिसका नाम था अल आइदरीसी, उसने जो पूरे संसार का, वर्ल्ड का मैप कब बनाया था? ठीक है, ये है वो मैप जो उसने बनाया था 1154 में, याद रहेगा 1154। Who is a cartographer? Cartographer किसे कहते हैं? इमेज से समझो, ऐसे लोग जिनका काम होता है मैप बनाने का, जो लोग मैप बनाते हैं। तो आंसर क्या लिखोगे? A person who makes maps. How is the medieval Persian different from modern Persian? अब पर्शियन क्या है? पर्शियन एक लैंग्वेज है, जैसे हिंदी है, इंग्लिश है, उर्दू है, ठीक है। तो मेडिवियल जो पर्शियन लैंग्वेज है और मॉडर्न पर्शियन लैंग्वेज है वो कैसे, देखो मेडिवियल ये रही और मॉडर्न ये रही, अब डिफरेंस क्या आ गया है? दोनों की ग्रामर और वोकेबलरी बदल गई है। तो राइट आंसर होगा ग्रामर में और वोकेबलरी में डिफरेंस आ गया है। द थर्टीन सेंचुरी बाय मिनाज सिराज ने लिखा था, थर्टीन सेंचुरी क्रॉनिकल था वो, ठीक है। क्रॉनिकलर कौन होते हैं? ऐसे लोग जो हिस्ट्री के बारे में लिखते हैं, हिस्टोरियन होते हैं। उसने किस लैंग्वेज में लिखा था? उसने लिखा था पर्शियन लैंग्वेज में। ये जो उर्दू जैसा आपको दिखाई दे रहा है ये उर्दू नहीं है, ये है Persian. What was Hindustan according to Minhaj Siraj? अगर आपने ये चैप्टर पढ़ा होगा तो मिनाज सिराज के हिसाब से हिंदुस्तान कौन सी जगह थी? ऐसा एरिया जो Punjab, Haryana and the lands between the Ganga and Yamuna, ये जो पूरा एरिया था इसको मिनाज सिराज ने क्या कहा? हिंदुस्तान कहा। Areas of Punjab, Haryana and the lands between the Ganga and Yamuna, these lands came under. जिस एरिया को मिनाज सिराज ने हिंदुस्तान कहा, ये एरिया किसके अंदर में आता था? जो दिल्ली के सुल्तान लोग थे उस टाइम पे, जो मुगल्स थे, ठीक है, दिल्ली सल्तनत आपने पढ़ा भी होगा, उनके अंडर में आता था दिल्ली सुल्तान्स। Which emperor use the term Hindustan? कौन से एम्परर ने, कौन से शहंशाह बादशाह ने हिंदुस्तान टर्म का यूज किया था टू डिस्क्राइब ज्योग्राफी को डिस्क्राइब करने के लिए? फौना। फौना क्या होता है? वहां पे किस तरह के एनिमल्स है और वहां की कल्चर क्या है। तो ये वाली टर्म यूज की थी बाबर ने। बाबर कौन थे? हुमायूं के पापा। पहले बाबर, फिर हुमायूं, फिर अकबर, फिर ये सब आए शाहजहां वगैरह।
Fourteen century poet Amir Khusro use the word. Fourteen century का एक पोएट था जिसका नाम था अमीर खुसरो, उसने इस वर्ड को यूज किया था हिंद। कौन सा word? Hind. The medieval period foreigner was, जैसे आज की डेट में चिल्ड्रन हम फॉरेनर किसे कहते हैं? जैसे हम इंडिया के लोग हैं, अगर इंडिया के बाहर से कोई ऑस्ट्रेलिया से आया, कोई अमेरिका से आया, तो हम उसको फॉरेनर कहेंगे। लेकिन मेडिवल पीरियड में फॉरेनर किसे कहा जाता था? Any stranger who appeared say in given village, someone who was not a part of that society. मान के चलो ये एक गांव है, ठीक है, एक गांव है, यहाँ पे गांव में अब पुराने टाइम पे बस तो होती नहीं थी, ट्रेन तो होती नहीं थी कि लोग लंबे लंबे जगह से ट्रेवल करके आ रहे हैं। अगर कोई दूसरी कम्युनिटी वाला लोग इस कम्युनिटी में आ गए, मतलब पाँच दस किलोमीटर चल के, तो इसको भी क्या कहा जाता था? परदेसी कहा जाता था, स्ट्रेंजर कहा जाता था। सो राइट आंसर है C. A place where documents and manuscripts are stored. Children आज की डेट में आप जानते हो जहां पे बुक्स वगैरह रखी जाती हैं उसको लाइब्रेरी बोला जाता है। लेकिन एक ऐसी जगह जहां पे पुराने लोग पुराने टाइम में डॉक्यूमेंट्स और मैन्यूस्क्रिप्ट्स को कलेक्ट करके रखते थे, जो कि लाइब्रेरी जैसी दिखती है, उसको बोला जाता था आर्चिव। याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं लास्ट में पूछूंगा आपसे। The fourteen century chronicler Ziauddin Barani wrote his chronicle. जो जियाउद्दीन बरौनी थे उन्होंने पहला क्रॉनिकल कब लिखा था? 1356 में। Between 700 and 1750, one group of people who became important in this period. एक ग्रुप बहुत इंपॉर्टेंट बन गए थे और वो थे राजपूत लोग, जो वॉरियर माने जाते हैं। अ ग्रुप ऑफ वॉरियर, अभी मैंने बताया ये जो वॉरियर लोग थे, हु क्लेम डैश, वो अपने आप को क्या कहते थे? क्षत्रिय। और क्षत्रिय लोगों का क्या काम था? वॉरियर, युद्ध करना। बड़े बलवान, शक्तिशाली और बहुत ज्यादा ब्रेव होते हैं क्षत्रिय। The environment of a region and the social and economic lifestyle of its residents is termed as. History में अगर माना जाए कि एक गांव है या एक जगह है, वहां के लोगों का खान पान, वहां के लोगों का पहनावा, वहां का लोगों का कल्चर, उनका लाइफ स्टाइल क्या है, उस सबको अगर एक नाम देना हो तो उसको कहा जाता था हेवन, H A V E N। याद रखिएगा, H A V E N। Children अभी तक आपने इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज एक लाइक कर देना। आपके एक लाइक से, एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलता है। मैं तीन तक काउंट करूंगा चिल्ड्रन, प्लीज वीडियो को लाइक कर दो। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। Thank you guys.
Why do historians today have to be careful about the terms in the past? अब मान के चलो किसी ने 700 साल पहले कोई मैन्युस्क्रिप्ट लिखी, अब उसने उस टाइम के हिसाब से लिखी होगी, उस टाइम पे किसी चीज को क्या कहा जाता था, आज के टाइम पे उस चीज को कुछ अलग कहा जाता है। तो इसलिए केयरफुल रहना पड़ता है because the terms meant different in the past, क्योंकि पास्ट में जिस चीज को हम आज, हो सकता है कोई चीज पास्ट में होती ही नहीं थी, है ना। अब मैं कहूँ मोमोज जो आज की डेट में आप खाते हो, क्या वो 700 साल पहले मोमोज थे? कोई 700 साल पहले मोमोज खा रहा था? नहीं खा रहा था, समझ गए। Which of the following is not meaning of foreigner? देखो इन्होंने नॉट लगा रखा है, ये कह रहा फॉरेनर का मतलब नहीं है, स्ट्रेंजर का मतलब भी फॉरेनर है तो ये तो नहीं होगा, परदेसी मतलब जो बाहर से आए ये भी नहीं है, अजनबी मतलब जो बाहर से आए, इंडिजीनस, इंडिजीनस मतलब जो वहीं का है। जैसे यहाँ एग्जाम्पल में देखो, ये अफ्रीका का ट्राइब है और ये मैं कहूँ इंडिया में मिल जाएगा, नहीं मिलेगा, ये इंडिजीनस ट्राइब है, ये अफ्रीका में ही मिलेगा। In which period did the number and variety of textual records increase dramatically? किस सेंचुरी में, किस पीरियड में जो लिखने पढ़ने का काम था और जो ये रिकॉर्ड थे बहुत ज्यादा बढ़ने लगे? 1700 से लेके 1750 के बीच में बहुत ज्यादा बढ़ने लगे, क्योंकि नई नई टेक्नोलॉजी आने लगी, लोग पढ़ने, थोड़ा सा पढ़ाई लिखाई करने लगे, लोगों को ज्ञान होने लगा, लैंग्वेज सीखने लगे। Which type of people collected manuscript को कौन खरीदता था? जो वेल्दी लोग होते थे। अब चिल्ड्रन देखो, तुमने देखा होगा म्यूजियम में कुछ एंटीक चीजें होती हैं। अब क्या उसको एंटीक चीजें जो होती हैं, पेंटिंग्स होती हैं लाख लाख रुपए की, ठीक है, बड़े बड़े पेंटर्स की, उनको खरीदेगा कौन? भाई उनको रिच लोग ही तो खरीदेंगे, वेल्दी लोग ही तो खरीदेंगे, कोई रिक्शे वाला थोड़ी ना खरीद लेगा यार। वो तो पहले ये सोचेगा कि आज की रोजी रोटी कैसे कमाई जाए। तो मैन्यूस्क्रिप्ट कलेक्ट करने का काम कौन करता था? वेल्दी पीपल, अमीर लोग। In which centuries was the term Kshatriya applied more generally to a group of warriors? जो क्षत्रिय अभी मैंने बताया था राजपूत लोग, ठीक है, तो ये कब अप्लाई होने लगी? Between the eighth and fourteen century, eighth century से लेके फोर्टीन सेंचुरी तक सबसे ज्यादा। Which language was spoken during fourteen century? आज का, आज जिसे हम बंगाल कहते हैं, उसमें फोर्टीन सेंचुरी में कौन सी लैंग्वेज बोली जाती थी? गौरी, ये वाली language. Which is the holy book of Muslims? हमारे जो मुस्लिम भाई बहन हैं उनकी जो होली बुक है पवित्र, वो है कुरान।
गाइज अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मुझे Instagram पर फॉलो कर लीजिए। Instagram आईडी है इंग्लिश बाबा डॉट ई बी और Instagram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इसके अलावा एक चीज़ और आपको बता दूं, आप देख रहे होंगे MCQ CHANNEL के साइड में लिखा है इंग्लिश बाबा। ये जो MCQ CHANNEL है ये इंग्लिश बाबा का ही दूसरा चैनल है। इंग्लिश बाबा चैनल पे हम आपको नोट्स प्रोवाइड करते हैं क्लास 6 से लेके क्लास 12 तक, और MCQ CHANNEL पे हम आपको क्लास 6 से लेके क्लास 12 तक हर चैप्टर के हर सब्जेक्ट के MCQ प्रोवाइड करते हैं। तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लो। आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से हमें 1 लाख सब्सक्राइबर पूरे हो गए थे और सिल्वर प्ले बटन मिल गया है, तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रख लीजिए। Thank you. Who had accepted the authority of the early Muslim leaders? अब जो अर्ली मुस्लिम लीडर्स आने लगे उनकी अथॉरिटी को किसने मान लिया? जो सुन्नीज लोग होते हैं, सुन्नी भी मुस्लिम होते हैं, ठीक है, उन्होंने। Prosperity in the subcontinent attracted trading companies. Children आपने सुना होगा भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था क्योंकि यहाँ बहुत ज्यादा धन था, स्पाइसेस थी, लैंड बहुत फर्टाइल थी, तो यहाँ पे तरह तरह के लोग और यूरोपियन लोग जो हैं वो यहाँ पे आने लगे ट्रेड करने। The word Rajput was derived from, जो वर्ड राजपूत है कहाँ से आया है? राजपुत्र यानी कि राजा का बेटा। Who used to copy down scripts? Script को कौन कॉपी कर, अब पुराने टाइम में यार फोटो स्टेट मशीन तो थी नहीं कि यहाँ से पेपर डाला और यहाँ से इसकी 100 कॉपी कर ली, तो राजा महाराजा या वेल्दी लोग होते थे, इन लोगों को लगा देते कि भाई तुम हमारी इस कॉपी की एक और कॉपी लिखो, ठीक है, इनको बोला जाता था scribes. When did the medieval period begin in India? जो मेडिवल पीरियड है वो कब बिगिन हुआ? 8th सेंचुरी में, 8वीं शताब्दी में। What were the new crops and beverages that arrived in India in subcontinents in the medieval period में कौन-कौन सी नई चीजें आई? कॉफी आई बाहर से, कॉर्न यानी मक्का आई और चाय आई। सो राइट आंसर होगा all. The knowledge of Sanskrit text earned the Brahmans a lot of respect. अब जो ब्राह्मण लोग होते थे, क्योंकि इनको शास्त्रों की नॉलेज होती थी, संस्कृत की नॉलेज होती थी, तो राजा महाराजा लोग इनसे बड़े प्रभावित होते थे, इनसे पूजा पाठ करवाते थे, ठीक है। तो ये जो राजा महाराजा या वेल्दी लोग हैं जो इन लोगों को सपोर्ट करते थे, पंडित लोगों को, महात्मा लोगों को, जिनको संस्कृत की लोग, इन राजा महाराजाओं को कहा जाता था पैट्रन। पैट्रन क्या होता है? पैट्रन एक ऐसा पर्सन होता है जो आर्टिस्ट लोगों को और ये जो ब्राह्मण लोगों को सपोर्ट करता था धन से, पैसे देके। What is the idea of bhakti? भक्ति का मतलब है of a loving person deity that devotes that devotee could reach without the aid of the priest और एलेबरेट रिचुअल। मतलब जैसे आपने मी-, मीराबाई के बारे में सुना होगा, मीराबाई ने सब त्याग दिया, किसी की जरूरत नहीं, ना धन दौलत राजपाट सब। भाई भक्ति का मतलब है कि मैं और मेरा ईश्वर, बस हमारे बीच में कोई नहीं आ सकता, कोई नहीं है, और हमको भगवान को प्रसन्न करने के लिए किसी चीज की जरूरत नहीं है।
In the dash British historians divided the history. आप पढ़ोगे नेक्स्ट क्लास में जेम्स मिल ने हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश में डिवाइड की थी एटीन सेंचुरी में। चिल्ड्रन, इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे, मैंने बताया भी था। A place where documents and manuscript, आज की डेट में जैसे हम लाइब्रेरी में बुक्स रखते हैं, तो पुराने टाइम में जो डॉक्यूमेंट्स और मैन्यूस्क्रिप्ट्स रखे जाते थे वो कहाँ रखे जाते थे? लाइब्रेरी में, आर्चिव में, टेम्पल या म्यूजियम में। ठीक है, आप चाहो तो अपने आंसर में कमेंट में ए बी सी या डी लिख देना, मैं समझ जाऊंगा। सो आई होप मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.